नमस्कार तो आज मैं आपको बता रही हूँ बहुत ज़्यादा आसानी से मोमोज की रेड वाली चटनी बनाना। इसे बनाना बहुत सिंपल है। आपको सबसे पहले ले लेना है टमाटर। टमाटर यहाँ पे मैंने ग्यारह लिया है। उसके बाद जो हरी मिर्च होती है रखे रखे लाल हो जाती है, वो ले लिया। आपके पास कोई भी सूखी हरी वाली मिर्च हो या कश्मीरी हो, वो आप ले सकते हैं। और उसके बाद ना इसको ना हमें ना टमाटर को ऊपर वाला जो हिस्सा होता है उसको निकाल देना है और उसके बाद इस पर थोड़ा थोड़ा मार्क कर देना है। उसके बाद आपको कुकर लेना है, कुकर में थोड़ा सा पानी लेना है और उसके बाद सारा टमाटर इसमें डाल देना है। मैं इसे कुकर में उबाल रही हूँ, अगर आपकी इच्छा हो तो इसे आप स्टीम कर सकते हैं भाप पे। और उसके बाद यहाँ पे हरी मिर्च डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से कुकर का ढक्कन बंद करके और एक सीटी आने तक हमें इसे पकाना है। और जब ये एक सीटी आ जाएगा, उसके तुरंत बाद हमें गैस को बंद कर देना है और दो मिनट बाद इसकी सीटी निकाल के और टमाटर को चेक कर लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से स्टीम हो गया है तो इसे अलग बर्तन में निकाल लिया जाएगा हम लोग। और यहाँ पे मैं इसको निकाल ले रही हूँ और उसके बाद इसका छिलका साफ़ कर लेंगे। इस तरीके से चटनी बनाना बहुत सिंपल है, आप बहुत ज़्यादा आसानी से बना सकते हैं। सबसे पहले तो आपको बस टमाटर को स्टीम करना है हरी लाल मिर्च के साथ और उसके बाद इसको पीस लेना है। तो अब मैं ग्राइंडर में इसको डाल के अच्छे से स्मूथ पीस लूँगी और उसके बाद बस हमें तड़के पे ध्यान देना है। तो मैं आपको आगे बता रही हूँ। यहाँ पे मैंने ग्राइंडर में इसको डाल के अच्छे से पीस लिया है और उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ़। तो यहाँ पे मैंने एक पैन रख दिया है और पैन को गरम करेंगे और उसके तुरंत बाद ना मैं यहाँ पे सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, बस घी ना लीजिएगा। और उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी अदरक और लहसुन छोटा छोटा काट के। और उसके बाद ना इसमें कुछ नहीं डालना है। और उसके बाद यहाँ पे मैं डाल दूँगी केचप दो चम्मच और उसके बाद विनेगर एक चम्मच और उसके बाद सोया सॉस आप तुरंत भी डाल सकते हैं, मैंने थोड़ी देर बाद डाला है। यहाँ पे मैंने केचप डाल दिया है। और अब मैं इसमें विनेगर डाल रही हूँ एक चम्मच। और उसके बाद तुरंत बाद जो हमने प्यूरी बनाई थी ना टमाटर की, वो डाल देंगे। और उसके बाद जो हमारी टमाटर की चटनी है, वो ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गई है। बस इसको थोड़ी देर मिक्स करेंगे। अभी मैं सोया सॉस डाल दूँगी, थोड़ा सा पानी खंगाल के डाल देंगे ताकि वेस्ट ना जाए। और यहाँ पे मैं सोया सॉस डाल रही हूँ। आप स्टार्टिंग में भी डाल सकते हैं, बाद में भी। सोया सॉस एक चम्मच है। आप चाहते हैं तो आप इसकी मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद ना बस इसे दो तीन मिनट पकाना होता है। आप चाहे हाई फ्लेम पे बनाएँ या मीडियम फ्लेम पे। और यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक और अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमारी टमाटर की रेड वाली चटनी है वो बहुत ज़्यादा आसानी से बन के तैयार हो गई है। तो आप भी इस तरीके से बना सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और एक छोटा सा कमेंट करिएगा, क्योंकि हमारी चटनी बन के तैयार हो गई है बहुत ज़्यादा आसानी से तो घर पे ज़रूर बनाइएगा। सबसे पहले टमाटर को स्टीम करना है, उसके बाद उसको पीसना है और उसके बाद तड़का लगा के अच्छे से कुक कर लेना है। Thanks for watching, bye guys.